Ashay Bhave अपना पसंदीदा काम कर रहे हैं, यानी sneakers डिजाइन कर रहे हैं। लेकिन ये जूते खास हैं और रिसाइकल हुई प्लास्टिक की थैलियों से बने हैं। इसका आइडिया उन्हें अपने कॉलेज की पढ़ाई के दौरान आया।
Working on a lot of different design ideas, and uh, recycling plastic bags was one of them because I'd recently heard about uh, the ban on plastic bags in India, but I found out that it's not really being enforced anymore.
मैं बहुत सारे अलग अलग डिज़ाइन आइडियाज़ पर काम कर रहा था, जिसमें प्लास्टिक की थैलियों की रिसाइकलिंग भी शामिल थी। मैंने सुना कि भारत सरकार प्लास्टिक की थैलियों को बैन करना चाहती है, तो मुझे लगा कि इसमें कुछ किया जा सकता है।
So I thought that you know something needs to be done. You can't always rely on the government for you know your solutions.
हमेशा बस सरकार पर तो निर्भर नहीं रह सकते।
फिर भवे ने दिल्ली के पास कचरा जमा करने वाली एक कंपनी से संपर्क किया। यहाँ हर दिन टनों कचरा आता है। कर्मचारी उसमें से प्लास्टिक की थैलियों को अलग करते हैं। अगला कदम है थैलियों को साफ करना और काटना।
And then it's uh, shipped out to our shoe factory in Jalandhar, um, called Mukut Footwear, and uh, they assemble the uh, fabric and all the other components into the final shoe.
फिर इसे जालंधर की जूता फैक्ट्री में भेजा जाता है। वे कपड़ा और दूसरी चीज़ें जमा करते हैं, जिनसे जूते बनते हैं। इस तरह के जूते बनाना चमड़े के सामान्य जूते बनाने से अलग नहीं है।
Making the shoe itself is not very different from making a regular leather shoe.
यहाँ पर ये लोग भी प्लास्टिक से जूते बनाना अभी सीख ही रहे हैं। सिर्फ ये जूते ही रिसाइकल हुई प्लास्टिक से नहीं बने हैं, बल्कि उनके फीते प्लास्टिक की बोतलों से और सोल इस्तेमाल हो चुकी रबड़ से बने हैं। ऐसे जूते अब दुनिया भर में पसंद किए जा रहे हैं।
Europe is definitely our biggest market.
यूरोप निश्चित रूप से हमारा सबसे बड़ा बाज़ार है।
Uh, you know, it is a market that's more evolved to, you know, such ideas.
यह ऐसा बाज़ार है जहाँ ऐसे आइडिया आगे बढ़ाए जा रहे हैं।
People are more willing to pay extra higher costs for uh, a, a product that's more sustainable or more environmentally friendly.
लोग ऐसी चीज़ों के लिए ज़्यादा पैसे देने को तैयार हैं जो सस्टेनेबल और इको फ्रेंडली हों।
भवे के बनाए जूते निन्यानवे डॉलर के हैं। जूतों की 1600 जोड़ियों का पहला बैच बिक चुका है। वो अब नए डिजाइन पर काम कर रहे हैं। फिर से sneakers पूरी तरह रिसाइकल्ड मटेरियल से बनाए जाएंगे। ये बात उन्हें अपने प्रतिद्वंद्वियों से अलग करती है।
A lot of times brands are getting away with having about 10 to 20% recycled content in their fabric, which is not a lot at all.
बहुत बार ब्रांड्स में सिर्फ 10 से 20 फीसदी ही रिसाइकिल किए हुए मटेरियल इस्तेमाल होते हैं। यह काफ़ी नहीं है।
Um, and we're not doing that.
हम ऐसा नहीं करते।
We're doing 100% recycled fabric.
हम पूरी तरह से रिसाइकिल हुई चीज़ें इस्तेमाल करते हैं।
So I think if we can do it, I'm sure you know, other brands that are much bigger uh, can do it for sure too.
अगर हम ऐसा कर सकते हैं तो दूसरे बड़े ब्रांड्स भी ऐसा कर सकते हैं।
Ashay Bhave दूसरों के लिए मिसाल बन रहे हैं।